Hello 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 everyone, इस बार बहुत ही खास चीज हो रही है। इंटर और फाइनल में दोनों में ऑडिट में तीन दिन की छुट्टी है। यस दोस्तों, तीन तीन दिन की छुट्टी है। और अब इसको कैसे यूज करना चाहिए, ये सबसे ज्यादा important क्वेश्चन है। कभी कभी बच्चों को लगता है अरे मैं बहुत स्लो तो नहीं चल रहा हूं, कभी कभी बच्चों को लगता है मैं बहुत फास्ट तो नहीं चल रहा हूं। ये कंफ्यूजन में इतना समय बर्बाद करते, इतना समय बर्बाद करते, मैं आपको क्या बताऊं। फिर इसके बाद कभी कभी ऐसा होता है, बहुत बार ऐसा होता है बच्चों के साथ फिफ्टी परसेंट टाइम में ट्वेंटी परसेंट पोर्शन कवर किया, फिफ्टी परसेंट टाइम में सिर्फ ट्वेंटी परसेंट पोर्शन कवर किया है, ठीक है, और बैलेंस फिफ्टी में एटी परसेंट कवर करते हैं। पुअर प्लानिंग होती है, उस वजह से ये प्रॉब्लम्स है। हमने बहुत साइंटिफिकली रिसर्च करके दोस्तों बहुत ज्यादा प्यारी चीज बनाई है, देख के दिल खुश हो जाएगा। इंटर के लिए भी इसको बनाया है और फाइनल के लिए भी इसको बनाया है, दोनों के लिए बनाया है, इंटर एंड फाइनल बोथ, ठीक है। दोनों का बेसिक फॉर्मेट सेम है, तो पहले वो देख लीजिए, फिर थोड़ा सा पहले इंटर के बारे में बताऊंगा और फिर फाइनल के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर हम बात करें दोस्तों इंटर के बारे में, सबसे पहले देखो कितनी प्यारी चीज हम लोगों ने बनाई है, लवली। अगर आपको हमारे एफर्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं गाइज, आप कमेंट करके हमारा जो कंटेंट है सब तक पहुंचाइए और कमेंट करके जरूर अप्रिशिएट करिए, पूरी टीम को बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले आप आएंगे पेपर देकर, तो उसका डे वन है, फिर आपकी पहली छुट्टी डे टू, फिर आपका डे थ्री, फिर आपका डे फोर और एग्जाम का डे फाइव। तो ऐसे टोटल पांच दिन होते हैं। देखिए हम लोगों ने टाइम स्लॉट्स दिए कि भाई देखो ये डे वन का पहला स्लॉट है, स्लॉट वन, पांच घंटे का ये स्लॉट है, पांच घंटे का स्लॉट है। एक्स्ट्रा टाइम, ये बहुत important है। एक्स्ट्रा टाइम मतलब क्या सर, हम लोगों ने यहां पे इस स्लॉट में जितने चैप्टर्स अलोकेट किए हैं, जितने चैप्टर्स हमने अलोकेट किए, एक घंटा एक्स्ट्रा रखा है। कहीं पे आप स्लो पड़ गए, ठीक है, कहीं पे आपका मन नहीं किया, आपने कुछ ब्रेक ले लिया, तो एक घंटा ज्यादा देख के रखा हुआ है। देखिए दोस्तों यहां पे चैप्टर नंबर वन है, यहां पे डेढ़ घंटा इसको अलोकेट, बराबर बताया कि डेढ़ घंटे में इसको कवर करना है। चैप्टर नंबर टू फिर डेढ़ घंटे में आपको कवर करना है। चैप्टर नंबर सिक्स एक घंटे में आपको कवर करना है। हर चैप्टर का जितना लेंथ है, कॉम्प्लेक्सिटी है, उसको ध्यान में रख के, सबसे खास बात, अगर आ, इंटर में आर आर फोर पॉइंट जीरो है और हमारा फाइनल में कॉन्सेप्ट रिवीजन है, अगर अगर आप Revision Videos देखोगे वन पॉइंट फाइव की स्पीड में तो आपको पचास मिनट लगेंगे, ये भी यहीं पे दिया है। और अगर आप important क्वेश्चंस का वीडियो देखोगे तो यहां पे सिक्सटी मिनट्स। आप अपने हिसाब से स्ट्रेटेजाइज कर सकते हो। हो सकता है कोई, हो सकता है कि कोई बच्चा बोले कि सर मैं कॉन्सेप्ट देख लूंगा और मैं important क्वेश्चंस फटाफट ब्रश अप कर लूंगा, जो क्वेश्चन में मुझे प्रॉब्लम आ रहा है बस उसका मैं वीडियो देख लूंगा, दोनों के कॉम्बिनेशन से चलूं। कोई बच्चा बोलेगा दोनों के कॉम्बिनेशन से चलूं, कोई बोलेगा सर मैं कॉन्सेप्ट रिवीजन बहुत फास्ट कर लूंगा अपने हिसाब से और मैं important क्वेश्चन का वीडियो देखूंगा, करेक्ट। तो दोस्तों जैसे अब ये डेढ़ घंटा है, 40 मिनट का कॉन्सेप्ट रिवीजन है, 45 मिनट्स के important क्वेश्चंस है, करेक्ट। आप दोनों का फायदा, दोनों का फायदा उठा सकते हैं। जैसे ये एक घंटे का है, यहां पे 13 मिनट का आपका कॉन्सेप्ट है, दोनों वीडियो आप देख सकते हैं। आपको हर जगह पे दिखेगा आप कितनी चीजें देख सकते हो, कितनी चीजें क्वेश्चन आप देख सकते हो, कैसे कैसे आगे बढ़ सकते हो। और दोस्तों सबसे मजे की बात, ठीक है, आप देखेंगे थोड़ा ब्लू कलर में, इसको क्लिक करेंगे, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली उसका कॉन्सेप्ट रिवीजन शुरू होगा। आप क्लिक करेंगे एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट रिवीजन शुरू होगा। आप क्लिक करेंगे एग्जैक्टली important क्वेश्चंस का वीडियो शुरू होगा। दोस्तों कितनी गहराई में, कितनी गहराई में बनाए। डे टू में स्लॉट वन के पांच घंटे कौन से कौन से चैप्टर है, स्लॉट टू के आठ घंटे कौन से कौन से चैप्टर है, स्लॉट थ्री के चार घंटे कौन से कौन से चैप्टर है, ऐसे स्लॉट्स बना के रखे। आखिरी का दस घंटा दोस्तों, डे फोर के पांच घंटे और उसके बाद में अगले दिन के पांच घंटे, ये दस घंटे हमने डिफिकल्ट टॉपिक्स, री रिवीजन आपको करना है, कुछ छूट गया तो वो करना है, आरटीपी एमटीपी आपको करना है, उसके लिए छोड़ दिया है दोस्तों। तो Full Proof Plan बना के रखा हुआ है, ठीक है, Full Proof Plan बना के रखा है दोस्तों। और आप ये डेटा लेकर के अपने हिसाब से थोड़ा कस्टमाइज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूंगा ज्यादा दिमाग ना लगाए, ज्यादा दिमाग मत लगाओ यार, इसको फटाफट एग्जीक्यूट कर डालो। ऐसे भी बहुत से लोगों ने ऑडिट को पहले पढ़ के नहीं रखा हुआ है कि आखिरी तीन दिन में पढ़ेंगे, आखिरी तीन दिन में पढ़ेंगे, आखिरी तीन दिन में पढ़ेंगे, ठीक है। फाइनल के लिए भी हम लोगों ने सेम चीज करके रखी है। एग्जैक्टली डे वन में डे वन का टाइम स्लॉट दिया हुआ है, आपको कौन सा चैप्टर कवर करना है वो दिया हुआ है, ठीक है। अगले डे टू, डे टू में, डे टू के अंदर आपका चैप्टर नंबर 19 है प्रोफेशनल एथिक्स, वो कवर होता है बराबर। उसके number of hours, number of hours कितने हैं वो हमने अलोकेट करके रखे हैं। अगर आप कॉन्सेप्ट का वीडियो देखोगे तो कितना टाइम लगेगा, important क्वेश्चंस के वीडियो देखोगे तो कितना टाइम लगेगा, 1.5 की स्पीड के हिसाब से देख रखा हुआ है। हर चैप्टर की कुंडली दोस्तों, 19 चैप्टर है आपके, 19 चैप्टर है, 19 के 19 चैप्टर की पूरी की पूरी कुंडली देके रखी है, ठीक है। ये मैं आपको बता दूं hindi के हिसाब से इसको किया है। अगर कोई इंग्लिश लेक्चर देख रहा है, ठीक है, तो उसके लिए ये Links नहीं है, लेकिन चिंता ना करें, यहां पर आपकी एक मास्टर Link है जहां पे सब कुछ आपको मिल जाएगा, सब कुछ आपको, सब कुछ आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो बस वो Link, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा, वो Link पे आपको जाना है and everything will be fine, correct. I hope आपको इसका बहुत ज्यादा फायदा हो और आप, आपका परफॉर्मेंस जबरदस्त इंप्रूव हो। तो दोस्तों सब तक इसको पहुंचाइए और आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, आपके कमेंट सेक्शन में डालते जाइए, Links आपके डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।